नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, Pardesi Flight पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज सबसे पहले हम बात करते हैं सऊदी अरब में कोरोना केस के बारे में। तो सऊदी अरब में पिछले 24 घंटे में जो कोरोना केस रिकॉर्ड किए गए हैं, जो दर्ज किए गए हैं, वो 315 नए केस आए हैं सऊदी अरब में। अब भी गिरावट जारी है सऊदी अरब में जो कोरोना केस आ रहे हैं, तो उसमें कभी 350, 380 जो आंकड़े आ रहे थे उसमें गिरावट आ रही है। अब 315, 314, 327 इस तरह से केस निकल रहे हैं, यानी कोरोना के केस में अब कमी आ रही है धीरे धीरे। हम शायद आने वाले कुछ दिनों में देखें कि ये केस 300 से नीचे भी आ जाएं। वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री ने भी कहा है कि सऊदी अरब में बहुत जल्द सब कुछ नॉर्मल होने वाला है। तो शायद ये जो आंकड़े आ रहे हैं इसी के हिसाब से ये बयान दिया गया है। तो जैसे ही ये 300 से नीचे आएगा शायद हमें कुछ अच्छी खबर सुनने को मिले। बहरहाल सऊदी अरब में जो फ़्लाइट पर पाबंदी लगाई गई है या सऊदी अरब में जो अभी घरेलू स्तर पर छोटे छोटी पाबंदियां लगाई गई हैं, वो सब निर्भर करेगा कि कोरोना केस किस स्तर तक नीचे आता है, उसके बाद ही पाबंदियों में ढील दी जाएगी। तो दोस्तों, हम सब इंतज़ार कर रहे हैं इस चीज़ का कि सऊदी अरब में जल्द से जल्द सब कुछ नॉर्मल हो जाए और फ़्लाइट पर जो पाबंदी लगाई गई है वो पाबंदी हट जाए। इंडिया से जो भी लोग अभी सऊदी अरब जाना चाहते हैं या पाकिस्तान से जो भी लोग सऊदी अरब जाना चाहते हैं, पाबंदी की वजह से नहीं जा पा रहे। इसके अलावा बहुत बड़ी संख्या में अभी भी लोग दुबई में फंसे हुए हैं सऊदी अरब जाने के लिए, वो भी नहीं जा जा पा रहे हैं। हालांकि कई सारे लोग वापस लौट भी रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि जिनके पास रुकने की क्षमता है अभी भी वो रुके हुए हैं, तो वो सब इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्द से जल्द सऊदी अरब फ़्लाइट से पाबंदी हटा ले, तो जो भी लोग फंसे हुए हैं वो सऊदी अरब चले जाएं। इंडिया से सऊदी अरब जाने वालों ने और जो लोग इस समय दुबई में फंसे हुए हैं उन लोगों ने सोशल साइट पर फ़्लाइट से रिलेटेड मुहिम चलाया, india saudi flight शुरू करने के लिए मुहिम चलाया और एक hashtag resume flight India case से ट्विटर पर चलाया। उस हैशटैग पर बहुत सारे ट्वीट किए गए, लोगों ने अपनी अपनी समस्याएं बताई, अपील की इंडिया गवर्नमेंट से और जो विदेश मंत्री एस जयशंकर, इसके अलावा इंडियन एम्बेसी और फिर हरदीप सिंह पुरी जी जो एविएशन मिनिस्टर है इंडिया के, और सारे बहुत सारे मीडिया वालों के को और विपक्ष के नेताओं को, इसके अलावा कई सारे चैनल वालों को टैग करके इस हैशटैग को चलाया गया, जिसमें इंडिया से सऊदी अरब फ़्लाइट शुरू करने के लिए कहा गया है। उनसे मांग की गई है कि किस तरीके से लोग पिछले एक साल से परेशान हैं। इंडिया में भी जो लोग छुट्टी पर आए थे या जो लोग नए वीज़े पर जाना चाहते हैं या जो लोग सऊदी अरब जाना चाहते हैं और दुबई में फंस गए हैं, उन सारे लोगों ने सोशल साइट पर मुहिम चलाई और एक हैशटैग चलाया रिज्यूम फ़्लाइट इंडिया केस से, उस हैशटैग पर दोस्तों बहुत सारे ट्वीट किए गए हैं। ये सारे ट्वीट आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो लोगों ने हर तरफ से अपनी आवाज़ बुलंद कर रखी है कि किसी तरीके से इंडिया सऊदी अरब की फ़्लाइट शुरू हो जाए, जिससे लोग जा सके, इंडिया सऊदी डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू हो जाए, सऊदी अरब की जो पाबंदियाँ फ़्लाइट के ऊपर से वो हट जाए। तो लोग अपनी समस्याएं बता रहे हैं और अपनी समस्याएं बताने के साथ साथ सरकार का ध्यान भी आकर्षित करना चाहते हैं अपनी तरफ कि हमारी ये समस्याएं हैं, आप इन समस्याओं को सुने, इन समस्याओं को देखें और इन समस्याओं का हल निकालें, क्योंकि ये समस्या बहुत बड़ी है। बहुत बड़ी संख्या में लोग इंडिया से सऊदी अरब जाना चाहते हैं और उनकी भी संख्या काफ़ी है जो वाया दुबई होकर जाना चाहते हैं, अभी भी दुबई में फंसे हुए हैं। तो इन सारे मुद्दों पर लोगों ने बहुत सारे ट्वीट किए हैं। तो अब देखना है दोस्तों कि जो लोगों ने अपनी आवाज़ें बुलंद की हैं, सरकारों तक अपनी आवाज़ें पहुंचा रहे हैं, सरकारों पर उसका क्या असर होता है, ये दोस्तों हम देखेंगे कि किस तरीके से फैसले होते हैं आने वाले दिनों में। india saudi flight कब शुरू होगी दोस्तों, क्योंकि ये फैसला गवर्नमेंट को ही करना होता है। अब देखना है कि दोनों गवर्नमेंट किस तरीके से बातचीत करती हैं और फ़्लाइट कब तक शुरू होती है इंडिया सऊदी अरब के दरमियान। दोस्तों हम सबको इसका बेसब्री से इंतज़ार है कि इंडिया सऊदी अरब के दरमियान फ़्लाइट जल्द से जल्द शुरू हो जाए और सऊदी हुकूमत ने जो पाबंदी लगा रखी है 20 देशों की फ़्लाइट के ऊपर, वो पाबंदी भी हट जाए और जो लोग इस समय दुबई में फंसे हुए हैं वो सब के सब सऊदी अरब चले जाएं। तो दोस्तों हम सबको इंतज़ार है कि कोई अच्छी खबर जल्द से जल्द आए। बहरहाल जैसे ही कोई न्यूज़ आती है, कोई अपडेट आती है, आपको ज़रूर बताई जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया।